सुरुसरा से कुछ ही दूरी पर हम मुख्य स्थान पर आए मेगा हाईवे पर एक स्थान बना हुआ है लाच्छा गुजरी बावडी जैसी हमने उस बावडी को देखा तो मन में कई परकार के प्रशन त्यार हुए कई परकार के दीमाग में क्योशन मार्क लगे कि इतिहास में इतना इंपोर्टेड नाम लाच्छा गुजरी के कारण ही तेजाजी का नाम चमका था लाच्छा गुजरी की गाये यदि मेरे की मिना नहीं लेकर जाते तो तेजाजी महाराज इस परकार से वीरगती को प्राप्त नहीं होते और ये इस प्रकार का चमतकार नहीं होता, ने सांप ड़सता और ने सुरुस्रा का यहां कोई महतव होता और उस स्थान को देखा तो मेरे दिमाग में कई प्रकार के प्रशन है कि ये सरकार ने ऐसे स्थानों को महतव दे रखा है आबा नेरी की बावडी है चांद बावडी है रादस्थान में सेंकडों की संखे में बावडी है हमारे भारत में हजारों की संखे में बावडी है उनका स्रक्षन किया जा रहा है लेकिन एक धार्मिक स्थल से जुड़ा हुआ स्थान जिसका समंध हमारे इतिहास से है जबकि मैंने महराजी से कुछ उसके लिए शब्द भी सुने महराजी खुद आपको बताएंगे उसके इस्तिति क्या है और क्या ये महराजी अपने चार सब्द बताना चाहेंगे महराजी सबसे पहले आपका स्वागत है बताईए जब तक इसका जीनो धार नहो शरकार इसमें पैसा नहीं लगावे, शरकार इसके उपर ध्यान नहीं दे, जब एतिहास का नामी खत्म हो जाएगा, पंचाय चायती नहीं, वो एक ही जवाब देती है, कि ये सरकार की भूमी है, शरकार लाको करोरो रूपया इस भूम का कमा रही है, तो इसका विकास क्यों नहीं हो रहा है, इसक सरकारी कर्मचारी क्या कर रहे हैं, निता लोग क्या कर रहे हैं, इसके नाम से केवल कमाना खाना जानते हैं, और में चीज को भूला करके और तोड़ के नश्ट करना चाहते हैं, ये साथ सरकारी कर्मचारीयों के गुण हैं, हमें ऐसे ही कुछ महसूस हो रहा है, क्योंकि सं संत की जिंदगी शांति प्रक्रिया की ना कि उसको उचालने की धन्यवाद महाराजी मैं एक बात और आप से जाना चाहूंगा ये जगह जो है लाच्छा गुजरी की यहां प्रतिमा लगी हुए उनका समार्क बना हुआ है लाच्छा गुजरी के स्थान से इन संतों का इस प परिवाद टिलाचार महाराज जी मात यागी इनको पनेर सिटी से निकाल दिया गया था इनके गाएं थी दस हजार संत संजे बुड़े हैं दोनों उनको रख लिया गया और प्रभू की कृपा हो या माता जिर्ण की कृपा हो लाच्छा का जन्म हो जाता है और संत भी शरी पूरा करते हैं और माता पिता भी प्रापर्टी लाचा के नाम हो जाती है और आगे चलके तेजा की हेलपर बन जाती है और तेजा जी को सिद्ध बना देती है कहानी क्या है यह तो पुरातन की चोर की और राजा की चलती रहती है यह तो है तो महराजी एक प्रश्ण मेरा आप से रहेगा मुझे आपकी बासा सेली से लगा कि आपके सिख्षा है वो जरूर प्रभावी रही है मुझे आप अपने बारे में तोड़ा जीवन परीच्य दे आपकी आयू कितनी है और आपने कैसा दोर देखा है गुलामी का दोर था अंग्रेज लोग बहुत परेशान किया करते थे मैं भी स्टूटेंट था लहाबाद एन्वसिटी भी देखी लेकिन रहस और राज नहीं मिला संद को संद रहे गए और संघर्ष करते रहे देश आजाद कर ली है अजी 198 का पूरा हो गया आपकी शिक्षा में आपने क्या क्या कर रखा है माराजी मैंने अज्यान करने के बाद उसका यूजी नहीं किया तो उसको क्या कहा जाए ये मिच आ अपनी प्रापर्टी बचाने के लिए तो इसे शिछा ग्रान कीया और आज भी बचाते चले आये हैं, कानून हमारा कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि पड़े लिखे हैं, कानून वो हमसे लड़ाएगा, तो कानून से हम भी लड़ना सीख लिए हैं, ये संत के काम होते हैं, संत किसी से लड़ाई नहीं करते हैं, इसलिए विचार हो तो मीडिया का, बड़े वालों के बड़े बड़े दिग्वजों का इसको सुधार करने की कोशिच करें अन्ताइसी जैसे वो भी डूब जाएंगी। कर दो अच्जय हो अच्छया िदरस उदार नहीं वह तो भी डूब जाएगा महराजी की वानी से यदि आप समझे हो मैं इसे यह समझाऊं कि इन्होंने हमारी जंता से सरकार से की निवेदन किया है कि जो हमारी इतिहास की दुरोवर है इसे संजोया जाए इसका रखाव किया जाए इतिहास बिलकुश रख्षा की जाए और इसके लिए कुछ चार कदम अगे उठाए जाए क्योंकि यह हमारा इतिहास है दुरोवर है हमारी यह कोई एक समान्य बावडी नहीं है इसके इतिहास के महतव को बना रखने के लिए यह निवेदन किया जा रहा है जो भी कर सके इसके लिए परियास उन सब के लिए यह परस्ताव है वो लाचा गुजरी जुग गायों को पाला करती थी तेजाजी महराज ने अपने प्रानों को त्याग कर वीरगती को प्राप्त होकर भी उनकी रक्षा की वे लाचा गुजरी अपनी गायों को यहां इस बावडी से पानी पिलाया करती थी और ये बावडी किसी समय में आजपास की नगर और छेत्र में जलापूरती भी करती थी जो आज विकास को रतरस रही है इतनी जादा वनस्पती इसके आजपास हो गई कि इसकी सीडिया नजरानी भी मुश्किल हो गई है के इसी परकार में आपके लिए नहीं जानकरी लेके आता रहूँगा जेहिन जे भारत